नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपके सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हो। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर आपकी जो पहले क्वेरी है उन सभी का आंसर देने के बाद ओवरऑल palm reading बनाएंगे। तो पहला प्रश्न ये है कि यूपीएससी क्लियर होगा या नहीं, लाइफ में कब तक आप सक्सेसफुल हो सकेंगे, फैमिली को सपोर्ट कर सकेंगे, मैरिज कब तक रहेगा। तो इन सब बातों का जो जवाब है वो आपकी भाग्य रेखा के अतिरिक्त है कि जब भी भाग्य रेखा जीवन रेखा से निकल के आगे की तरफ बढ़ती है और दूसरी चंद्र की तरफ से सहयोगी रेखा जब आती है, वह इस बात को दर्शा रही होती है कि आप अपने मेहनत और दूसरों के सहयोग से बहुत ज़्यादा जीवन में प्रगति करेंगे। यहाँ जो जीवन रेखा से रेखा निकल रही है उसका अगर उम्र यहाँ पर देखें तो आप 26 के उम्र के बाद से अपने जीवन में बहुत ज़्यादा मेहनत और कर्म करना शुरू कर दिए थे। और जो चंद्र की भाग्य रेखा वो पहले बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, धुंधली हुई है, फैली हुई है, इसलिए बाहरी दुनिया लोगों का सहयोग आपको मिल नहीं पा रहा है। जैसे कि बहुत सारे लोगों का आपने मदद किया लेकिन नाम नहीं हो पाया, सहयोग दूसरों से अच्छा नहीं मिल पाया, दूसरों के प्रोत्साहन व साथ की जहाँ जहाँ ज़रूरत पड़ी वहाँ वहाँ उनकी कहीं ना कहीं कमी आपको देखने को मिली। वो सब कुछ इसलिए होता है कि जब भाग्य रेखा बिखरी हुई हो तो यह इस बात को दर्शा रहा होता है कि आपके हथेली में भाग्य तो है कि आप अपने जन्म स्थान से दूर जाएंगे, दूसरों के सहयोग से प्रगति करेंगे, अपने मन मन का तकरीबन सब काम कर पाएंगे, लेकिन शुरुआत में पहले आपको बहुत संघर्ष देखना होगा। बहुत ज़्यादा कठोर यह भाग्य रेखा आपको बनाएगी कि आप जितनी उम्मीदें हैं, जितनी अपेक्षाएं हैं, जितना विश्वास है, सब खुद से रखिए। तो यहाँ यह जो भाग्य रेखा जुड़ी है आपके दूसरी भाग्य रेखा से, वो समय है थर्टी थ्री एंड फोर का, और इसी के बाद से जो आपकी भाग्य रेखा है वो और ज़्यादा मजबूती से आगे की तरफ बढ़ गई है। तो यह इस बात का प्रमाण है कि निश्चित रूप से आपके जीवन में भाग्योदय तैंतीस और चौंतीस की उम्र में होने जा रहा है, यानी नेक्स्ट ईयर आपके लिए बहुत ज़्यादा लक्की साबित होगा। आपका यूपीएससी का एग्ज़ाम निकलने से लेकर के आपका मैरिज हो जाना, घर परिवार के को सहयोग करने से लेकर के घर परिवार से भी सहयोग मिल जाना, ये सब कुछ आपको नेक्स्ट ईयर से देखने को मिल जाएगा। क्योंकि यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो सपोर्टिव लाइन होती है, जिसे गार्डियन एंजल लाइन कहते हैं, वो भी बहुत स्ट्रांगली आगे बढ़ रही है और एक अनदर लाइन यहाँ पर डेवलप हुई है करेक्ट थर्टी थ्री एंड फोर में। और ये रेखा के आने के बाद में, खासकर इस रेखा के बाद में, आपकी life line की क्वालिटी बहुत इंप्रूव हुई है। तो जब भी पार्टनर और स्पाउस से सपोर्ट अच्छा मिलता है या शादी के तत्पश्चात जब भाग्योदय होता है, तब भी ऐसे योग निर्मित हो जाते हैं। गुरु के क्षेत्र में आड़ी रेखाएं हैं जो अरेंज मैरिज बहुत अच्छा करवाती है, लेकिन यह क्षेत्र कम एरिया ले रहा है, इसलिए मैरिज में थोड़ा डिले हो रहा है, लेकिन ओवरऑल आपकी मैरिड लाइफ अथवा मैरिज बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। एक बात यहाँ पर यह है कि यूपीएससी जब भी कोई भी इंसान करते हैं या इतना टफ एग्जाम देते हैं तो mind line लॉन्ग देखने को अधिकतर मिलती है। तो आपके केस में mind line लॉन्ग भी है और स्ट्रेट भी है। स्ट्रेट होने के कारण मेंटल स्ट्रेंथ को ये मजबूत करता है और लॉन्ग होने के कारण मेमोरी शार्प करता है। सूर्य का जो क्षेत्र है उसके ऊपर में क्रॉस का साइन डेवलप पहले था, जिसके कारण बदनामी होना, दूसरों से ताने ज़्यादा देखने को मिलना, अपने से कम योग्यता वाले लोगों को सफल होते देखना या कहीं ना कहीं जिस चीज़ के आप हकदार हैं वो चीज़ आपको ना मिलना, ऐसे बहुत सारे योग यह निर्मित करके देता है। लेकिन अच्छी बात इसमें यह देखने को मिल रही है अभी कि यह योग अब बदल रहा है। क्रॉस के जगह पर आपका ट्रायंगल का साइन यहाँ डेवलप होता दिखाई दे रहा है। तो यह बहुत अच्छा योग निर्मित करता है। जो भी व्यक्ति अपने जीवन में बहुत ज़्यादा सफल होते हैं, सरकार से बहुत अच्छा लाभ कमा पाते हैं या सरकार को लाभ दे पाते हैं या सरकारी काम में लिप्त होते हैं, जिनका समाज में रुतबा या सम्मान बहुत बड़ा होता है, पावर पोजीशन मिलता है, तब जाके सूर्य के क्षेत्र पर ट्रायंगल यानी प्रोटेक्शन का साइन आता है, जो कंफर्मेशन देता है कि घर तो अच्छा बनेगा ही, पैसा भी बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन सर्वप्रथम पद, सम्मान व नाम, ये सब कुछ बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। तो यह योग तब निर्मित होता है जब व्यक्ति बहुत ज़्यादा मेहनती हो, कर्मठ हो, लगातार अपने कार्यों में प्रयत्नशील देखने को मिले और इसी कारण से मेहनत कभी भी बेकार नहीं जाता है। तो यह इस बात का प्रमाण है कि आपका आगे का जीवन बहुत ज़्यादा बेहतरीन है, बहुत ज़्यादा प्रगति करने वाला है। और जितना भी अभी आपको फ्रस्ट्रेशन होता है, मेंटल स्ट्रेस होता है या किसी भी तरह से एग्रेशन आता है, तो उसके पीछे जो कारण है वो ये है कि आपकी जो mind line है वो दो है। पहली mind line जो आपकी heart line से जुड़ गई है और ये मंगल से शुरू हुई है। मंगल से जब भी heart line या फिर mind line शुरू होता है तो उस कंडीशन में यह एग्रेसिव पर्सनैलिटी दे देता है। इसलिए देता है क्योंकि emotions at the end aggression में तब्दील हो जाते हैं और अगर आपके अकॉर्डिंगली काम नहीं बना तो फ्रस्ट्रेशन, इरिटेशन बहुत ईजिली आता है। दूसरी जो mind line है आपकी वो एक इंडिपेंडेंट mind line है जो यहाँ पर डेवलप होकर के आगे की तरफ बढ़ी है। तो इसीलिए यह मल्टीपल आपको इमोशंस, मल्टीपल मेंटेलिटी और कंफ्यूजिंग माइंडसेट दे रहा है। इस चीज़ को ठीक रखने के लिए आपको इस बात पर ध्यान देना ज़रूरी है कि आप हमेशा अपने लर्निंग को बढ़ाते रहिए, क्योंकि जो सेकंड वन mind line है वो प्योरली इंडिपेंडेंट है। तो वह सभी सोच, वह सभी वातावरण, वह सभी लोग जो आपकी सोच को सीमित करें या फिर आपकी सोच को ठेस पहुंचाएं या जो छोटी मानसिकता के रहें, बुद्धि के रहें या छोटी बातें जो रहें, उन सब चीज़ों से आपको बहुत ज़्यादा दूर रहने की ज़रूरत है। तब जाकर के आपको फ्रस्ट्रेशन, एग्रेशन, इरिटेशन नहीं होगा। और ओपन माइंडेड पर्सनैलिटी वाले जो लोग होते हैं या कॉपी किताब भी होते हैं या किसी तरह के लर्निंग्स होते हैं या ओपन इन्वायरमेंट एटलीस्ट होता ही है हर जगह, वहाँ पर जा कर के कुछ समय शांति से बैठना या इन लोगों के साथ में उठना बैठना आपकी मेंटल स्ट्रेंथ को, पॉजिटिविटी को बढ़ाएगा। Mental stress, trouble, disturbance, mental issues, negative thoughts, इन सारी चीज़ों से दूर करेगा।
तो यहाँ पर एक चीज़ इन सब में बहुत अच्छी हो गई है कि आपकी जो heart line है वो एकदम स्ट्रेट चल गई है और स्ट्रेट जब heart line हो जाती है तो ऐसे जातक बहुत ज़्यादा ज़िद्दी हो जाते हैं। तो जो ठानते हैं वो करके ही दिखाते हैं। तो आपको आपके निर्णयों से अथवा योग्यताओं से अथवा योजनाओं से डगमगाने की आवश्यकता नहीं है। उस पर अड़िग रहने की और लगातार कर्म करने की ज़रूरत है, क्योंकि जीवन रेखा से जब भाग्य रेखा निकलती है तो इससे जातक अपना भाग्य खुद लिखते हैं। आगे चल के दूसरों का सहयोग भी आ जाएगा, लेकिन खुद के ऊपर पहले उपकार करने या खुद पर विश्वास करने, दृढ़ निश्चय करने की ज़रूरत है। एक कमी सिर्फ ये है अभी फ़िलहाल में कि शनि के क्षेत्र के ऊपर में आड़ी रेखा के कारण एक क्रॉस का साइन डेवलप हो रखा है और यह कॉम्बिनेशन चिंतन मनन ज़्यादा करवाता है, मूड स्विंग्स देता है, ओवर थिंकिंग कराता है, नेगेटिव थॉट देता है, कई मरतबा अकेलापन महसूस होता है या अलग धलग सा महसूस होता है कि अलग धलग कर दिया गया है घर परिवार में या समाज में। तो ये चीज़ आप नेगेटिवली अपने ऊपर मत लीजिए। अगर अलग धलग भी किया गया है, अकेलापन भी महसूस हो रहा है, तो उसका फ़ायदा उठाइए। उस समय कुछ ना कुछ नया काम करिए, आपके पास समय बहुत है कहीं ना कहीं अपने काबिलियत को बढ़ाने का। तो उस समय पर स्टडीज़ कर सकते हैं, कोई भी ऐसा काम जो आपको प्रोडक्टिविटी दे सके वह कर सकते हैं। रेगुलर बेस अगर आप मेडिटेशन और प्राणायाम करेंगे तो ये जो नेगेटिव थॉट है या फिर जो इमोशनल डिस्टर्बेंस है, मूड स्विंग्स हैं, इन सारी चीज़ों में आपको बहुत जल्दी सुधार आता दिखेगा। लेकिन ओवरऑल आपका यूपीएससी हंड्रेड परसेंट निकलेगा, मैरिड लाइफ बहुत अच्छी रहेगी, सक्सेस आफ्टर मैरिज के पूरे कॉम्बिनेशन है आपके पाम में, पार्टनर बहुत अच्छे देखने को मिलेंगे क्योंकि जुपिटर की आड़ी रेखा ब्लेसिंग्स देती है मैरिड लाइफ में, जिसके कारण पार्टनर बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड, ऑनेस्ट या लॉयल भी देखने को मिलते हैं। और ओवरऑल आप अपने दम से जीवन में बहुत ज़्यादा प्रगति करेंगे और बहुत कुछ कर पाने में सक्षम रहेंगे। बस एंड रिजल्ट आपको इसलिए नहीं मिल पाता है क्योंकि लक लाइन आपकी heart line के पहले आकर के रुका हुआ है, और जब भी luck line heart line के पहले आकर के रुका हुआ होता है तो अपनी इमोशंस को वैल्यू ज़्यादा दे देते हैं, जिसके कारण काम कभी पूरा नहीं होता या समय पर नहीं होता। तो जितनी ज़्यादा प्रैक्टिकलिटी, ऑनेस्टी, लॉयल्टी आप अपने काम को देंगे, उतना ज़्यादा आपके काम में तरक्की बरकत होगा और फिर जो अंत में काम रुक जाता है या होते होते रुक जाता है वो फिर देखने को नहीं मिलेगा। फिलहाल आते हैं आपके ओवरऑल पाम के एनालिसिस के अतिरिक्त। तो यहाँ देख सकते हैं कि फिंगर की जो लेंथ है वो आपके पाम के कंपैरिजन में शॉर्ट है, जो एक फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट को, इमीडिएट वर्क करने के टेंडेंसी को, क्विकली एक्शन लेना, रिस्पॉन्ड करना, जो भी कुछ सोचा गया है तुरंत उसके ऊपर काम करने जैसी आदतों को दर्शाता है। इसके बाद जो थंब का साइज़ है वो आपका बिल्कुल ठीक है, सामान्य है। तो सीखने, समझने या बातों को याद रखने की योग्यता ठीक रहेगी। जो भी व्यक्ति बहुत ज़्यादा चिंता करते हैं उनके फर्स्ट फेलेंज के ऊपर में ऐसी आड़ी रेखाएं आ जाती हैं, तो यह चिंताओं को दर्शा रही होती है। तो कहीं ना कहीं आप over thinking and negative thinking ज़्यादा कर रहे हैं।
इतना ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, राय का पहाड़ करने की ज़रूरत नहीं है। आप ओवर थिंकिंग भी करें तो पॉजिटिव मैनर में करें, जितना अच्छा हो सकता है उतना अच्छा सोचिए, बोलिए, रहिए, क्योंकि आपका चंद्र विकसित अच्छा है, शुक्र अच्छा विकसित है, तो हम जितना अच्छा देखते हैं, बोलते हैं या सुनते हैं या वातावरण में रहते हैं, उतना अच्छा जीवन शैली हो जाता है, क्योंकि यह सब कुछ हमारे बिलीफ सिस्टम को डेवलप करता है और जैसा बिलीफ सिस्टम होगा वैसे ही लाइफ हो जाता है। लिटिल फिंगर की लेंथ शॉर्ट है तो ये एक शाय टाइप के नेचर को इंडिकेट करता है, जिसके अतिरिक्त मन के अंदर बात को दबाना, हिचकिचाहट, घबराहट होना, अपोजिट जेंडर या स्ट्रेंजर से बातचीत करते समय स्टेज फियर देखने को इस कंडीशन में मिलता है। फर्स्ट फिंगर की लेंथ शॉर्ट है तो ये डाउन टू अर्थ किस्म का नेचर देता है, दिखावटीपन आपके अंदर बिल्कुल नहीं रहेगा। बहुत कम सुख सुविधा या संसाधन में भी आप अपने लाइफ को बहुत अच्छे से मैनेज कर पाएंगे। थर्ड फिंगर की लेंथ स्ट्रॉन्ग होने के कारण ये रिस्क टेकर बनाएगा, तो कोई नया काम शुरू करने से पीछे नहीं हटेंगे। क्रिएटिविटी एंड आर्टिस्टिक क्वालिटी आपके अंदर है। फिंगर के ऊपर सीधी खड़ी रेखाएं अच्छी खासी मात्रा में है और ऊपर ऊपर तक भी है, तो आप अपने रिश्तों को अपने तौर से बिगड़ने नहीं देते, अपने ओर से। तो रिश्ते आते हैं जाते हैं, लेकिन एट द एंड रिश्ते इतने कोई भी आपके ख़राब होते नहीं दिख रहे कि पूरे टूट ही जाएं, समाप्त ही हो जाएं। दूसरे लोग जाएंगे तो नए लोग आएंगे, बस ये आपकी लाइफ का पैटर्न रहेगा। इसलिए आपको लोगों के प्रति ज़्यादा चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है। मिलनसार किस्म का व्यक्तित्व यह देता है। फैमिली फैमिलियर इन्वायरमेंट आपको ज़्यादा पसंद है। फिंगर के जो नोट्स है वो यहाँ पर डेवलप ठीक होने शुरू हो रहे हैं, तो अब क्लियर कट डिसीजंस लेना, क्लियर कट एनालिसिस करना, कन्फ्यूजन्स कम होने लगना, ये सब कुछ आपकी लाइफ में अब आना शुरू हो जाएगा। इधर भी हल्के से योग का साइन आ रहा है जो मटेरियलिज्म एंड स्पिरिचुअलिटी दोनों को बढ़ाता हुआ दिखाई दे रहा है। और पाम का जो स्ट्रक्चर है आपको वो थोड़ा सा फैला हुआ है, तो ओवरऑल ये रेक्टेंगुलर पाम में ही आता है, जो शारीरिक मेहनत की बजाय मानसिक मेहनत ज़्यादा कराता है। चंद्र अच्छे खासे विकसित हैं, जिसके कारण नई नई चीज़ें सीखना, नई नई चीज़ें सुनना, एक्सप्लोर करना, प्रकृति के निकट रहना, ट्रैवलिंग्स, ये सारी चीज़ों का शौक आपको रहेगा। शुक्र डेवलप अच्छा है, जिसके कारण साज श्रृंगार, चीज़ों को ऑर्गेनाइज वे में रखना, इंटीरियर अच्छे से मेंटेन रखना, फैशन, ब्यूटी, यूनिक चीज़ें और किसी भी काम में रिफाइंड होना यानी परफेक्ट होना, कला प्रेमी, साहित्य प्रेमी होना, ये सब कुछ आपके अंदर रहेगा। तो लोअर जोन जब भी एक्टिव ज़्यादा होता है तो हमेशा लाइफ में इंस्पिरेशन एंड मोटिवेशन बना रहता है, अगर खुद के पैशन, हॉबी या इंटरेस्ट को फॉलो किया गया तो। तो अपने इंटरेस्ट, पैशन को कभी भी मारिएगा मत, उसको फॉलो करिएगा, उसके द्वारा भी आपका करियर बनेगा या लाइफ बहुत ज़्यादा सुधरेगा। गुरु के क्षेत्र के ऊपर में जब भी इस तरह की आड़ी रेखाएं पाई जाती है तो ये व्यक्ति को बहुत ज़्यादा दयालु, कृपालु, दूसरों का मदद करने वाला, दूसरों के प्रति हमेशा दया भाव रखने वाला, जानवरों के प्रति प्रेम रखने वाला, ईश्वर के बहुत निकट रहने वाला बना देता है। तो यह कॉम्बिनेशन को लाभ में कैसे लिया जा सकता है, जैसे कि अगर आप हर कुछ ही परमात्मा के ऊपर छोड़ दें, हर कुछ, आप खुद की बुद्धि कम लगाएँ, सिर्फ खुद का कर्म लगाइए, बाकी सब कुछ परमात्मा के ऊपर छोड़ दीजिए, तो ये आड़ी रेखा आपका सारा काम करवा देगी। क्योंकि ये जब भी गुरु के ऊपर आड़ी रेखा होती है तो परमात्मा पर अटूट विश्वास करना पड़ता है और परमात्मा के द्वारा परमात्मा के लिए या लोगों के लिए काम कर भी करना पड़ता है, जैसे दान धर्म पूजा पाठ। तो ये आड़ी रेखा जीवन में इतनी समृद्धि लाती है जिसका कोई हद नहीं है। ये गॉड गिफ्टेड साइन होता है, लाइन होता है। इसीलिए आप जो सोच रहे हैं कि आप दूसरों की मदद करते हैं और फिर दूसरे लोग छोड़ के चल जाते हैं, एक्चुअल में ऐसा नहीं है। गुरु की आड़ी रेखाएं व्यक्ति को इतना कैपेबल बनाती है कि वो दूसरों की मदद कर सके, ना कि दूसरों से मदद ले सके। तो इसीलिए यह आपको जानना ज़रूरी है, क्लियर करना ज़रूरी है कि परमात्मा आपसे चाह क्या रहे हैं। तो जब आड़ी रेखा यहाँ पर किसी की भी हो तो ऐसे जातक को निश्चित रूप से उम्मीद किसी से नहीं रखना चाहिए, लेकिन कभी भी किसी के सामने हाथ भी नहीं फैलाना चाहिए या हाथ फैलाने का मौका ही नहीं मिलता जब ऐसी आड़ी रेखा होती है तो, क्योंकि परमात्मा देते ही इतना है कि आप सिर्फ देने के लिए बने तो दीजिए। तो इसीलिए इस कंडीशन में अरेंज मैरिज होता है। अरेंज मैरिज इसीलिए होता है क्योंकि वो भी परमात्मा की इच्छा के अनुसार अनुकूल हो रहा होता है, इसलिए वह मैरिड लाइफ बहुत अच्छा देखने को मिलता है। और जो अनदर प्रोग्रेस लाइन है ये आपको एम्बिशियस छोटे मोटे लेवल पे बनाएगी, लेकिन अपने लिए इच्छाएं कम, दूसरों के लिए इच्छाएं यानी घर परिवार या दूसरों के लिए इच्छाएं आपकी ज़्यादा रहेगी। शनि और सूर्य के बीच में इसको विद्या रेखा कहते हैं। जब भी हमारा ज्ञान या कर्म दूसरों के काम आता है तो ये रेखा उत्पन्न हो जाती है। तो इस कंडीशन में आपने जैसे किसी को एडवाइस दिया, गाइडेंस दिया या फिर पढ़ाई दिया, तो वह उनके काम बहुत आएगा, या किसी के साथ होकर के आपने कोई काम कर लिया तो वो भी उनके काम आएगा, लेकिन आपके लिए कम काम आएगा ये सब कुछ, क्योंकि यह भाग्य दूसरों को दे रहा है। इसीलिए एज अ कंसल्टेंट, मीडिएटर या फिर टीचर भी अगर आप साइड प्रोफेशन देखना चाहें अर्निंग के बिहाफ पे तो आप बिल्कुल जा सकते हैं। कोचिंग इंस्टीट्यूशन या वह सभी चीज़ जिसमें आप अपने नॉलेज को दूसरों को दे सकें, तो आप पाएंगे कि आपकी लाइफ में फाइनेंशियल स्टेबिलिटी भी आ रही है और ग्रोथ भी बहुत अच्छा हो रहा है। सूर्य के द्वारा नेम फेम मिल रहा है, शनि के द्वारा आपका काम बढ़ रहा है। इसके बाद में शनि के क्षेत्र के ऊपर में जो भाग्य रेखा रुकी तो दूसरी भाग्य रेखा जागृत हुई, लेकिन उसको भी एक रेखा ने काट दिया। तो आपको निष्काम कर्म पे ज़्यादा ध्यान देना। निष्काम कर्म का तात्पर्य यही है कि ईश्वर के अधीन रह करके सब कुछ उनके ऊपर छोड़ करके करिए, क्योंकि इस तरीके के कॉम्बिनेशन क्या करते हैं कि व्यक्ति को बहुत ज़्यादा इमोशंस और फीलिंग्स में फ्लक्चुएशंस कराते रहते हैं, जिसके कारण जो चीज़ अच्छा लगेगा वही कुछ समय के बाद बुरा भी लगेगा। जिस चीज़ के बारे में ज़्यादा सोचने बाद में उसके बारे में एक प्रतिशत नहीं सोचेंगे।
एकदम खाली बैठे हैं, कोई सी चिंता आ गई तो एकदम से खुशियाँ भी आ गई। तो ये जो इमोशन में इतने ड्रास्टिक चेंजेस होते हैं, उसके बिहाफ पे जब हम डिसीजंस ले रहे हैं तो वो हमको कभी वर्कआउट करते ही नहीं है। तो इस कंडीशन में जब हम निष्काम कर्म की तरफ जा रहे होते हैं तो हमको यह तो पता होता है कि हमें करना क्या है, लेकिन यहाँ पर हमें फल की चिंता ज़्यादा नहीं होती। और जब ये कंडीशन आती है तो चिंताएँ दूर होना शुरू हो जाती है, धैर्य आने लगता है, समय बहुत मिलने लगता है। तो आप ये चीज़ करिए और सैटर्न रेमेडी करिए, आपका लक बहुत इन्हेंस होगा डेफिनेटली। सूर्य के क्षेत्र की जहाँ तक बात है तो देखिए अब ट्रायंगल का साइन यहाँ कुछ समय में डेफिनेटली डेवलप हो जाएगा और ये डेवलप हुआ तो आप फिर अपने होम टाउन, घर से बहुत दूर चल जाएंगे और घर से दूर जाने के बाद अपना खुद का साम्राज्य या खुद का घर अच्छे से बना पाने में सक्षम रहेंगे। आपका सूर्य का क्षेत्र थोड़ा सा दबा हुआ है, इसलिए सफलता में देरी करवा रहा है, लेकिन अंततः दो साल के अतिरिक्त आपका लाइफ बहुत ड्रास्टिक एंड पॉजिटिवली चेंज होने जा रहा है। मरकरी माउंट भी कम एरिया ले रहा है तो कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन थोड़ा आपका कम होता है या कम्युनिकेशन स्किल्स में ये प्रॉब्लम देता है। कैसे प्रॉब्लम देगा कि समय पर अपनी बात नहीं कह पाना, कन्विंस नहीं कर पाना, अपनी राय या फिर अपने तरीके से जो दुनिया देख रहे हैं, जो चीज़ें समझ रहे हैं, वो बता नहीं पाना। अब यहाँ पर अगर आप इसी स्किल को यूज़ करेंगे टीचिंग में तो वहाँ पर आपका लक है, इसीलिए वहाँ पर आपको लाभ मिल जाएगा। लेकिन व्यक्तिगत रिश्तों में कहीं ना कहीं आपकी बहुत सारी बातें मन के अंदर ही दबी रह जाती हैं, सामने नहीं आ पाती। तो आपकी मैरिज डेफिनेटली अब होगी, क्योंकि रेखा बहुत मजबूत है। उसके पहले भी एक दो रेखाएं हैं जो टेम्परेरी रिलेशंस को इंडिकेट कर रही है। इसके बाद में हृदय रेखा आपकी कुल मिलाकर के ठीक है। हृदय रेखा से ब्रांचेस बहुत सारे निकल रहे हैं और जब ब्रांचेस ऊपर या नीचे निकलते हैं तो बहुत जल्दी इमोशंस फीलिंग्स में फ्लक्चुएशंस होता है, जो सैटर्न की स्थिति में बताया गया है। तो इस कंडीशन में इमोशनल डिसीजंस लेने से बचने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि बहुत जल्दी जो चीज़ आपको अच्छी लगेगी तो बहुत जल्दी वो चीज़ बुरी भी लगेगी। बहुत बहुत जल्दी किसी से लगाव होगा तो डिटैचमेंट भी उतनी जल्दी हो जाएगा। तो ये सब डिपेंड सब कुछ कर रहा है आपके इमोशंस पे। इसीलिए यह जब इमोशंस हमारे स्टेबल नहीं होते हैं तो कभी भी हम, हमें इमोशनल बेस्ड डिसीजंस या प्लानिंग्स या रिएक्ट नहीं करना चाहिए, उससे नुकसान फिर नहीं होता है। इसके बाद जो हृदय रेखा है वो आपकी शनि पर रुकी हुई है और जो ओवरलैप करके रेखा गई हुई है वो मंगल पे गई हुई है और एक शाखा यहाँ से गुरु पर भी गई हुई है। तो आप इमोशनल भी हैं, प्रैक्टिकल और सीरियस भी हैं और सेंसिटिव भी हैं और एग्रेसिव भी हैं। तीनों क्वालिटी आपके अंदर है, लेकिन एग्रेशन थोड़ा सा ज़्यादा दिखाई दे रहा है थर्टी फोर के एज तक, क्योंकि उस समय ये heart line से कनेक्टेड है, उसके बाद ये फ्री हो गया, तो इसीलिए उसके बाद से आपको एग्रेशन वगैरह नहीं आएगा। life line जब भी प्रोग्रेस लाइन से शुरू होती है तो हमेशा अपने लाइफ में आगे बढ़ने की चेष्टा रखते हैं। कभी भी खाली बैठना या एक तरीके से होपलेस हो जाना या हार मान लेना, ये आपके जीवन का शैली नहीं है। या आप अपने जीवन के विरुद्ध कोई भी कार्य नहीं करेंगे, जैसे सुसाइड या कुछ भी। क्योंकि गुरु से जब भी जीवन रेखा शुरू होती है तो हमेशा कोई ना कोई हाथ पकड़ने वाला या जीवन में आगे बढ़ाने वाला या अच्छी मानसिकता दे देने वाला या हिम्मत दे देने वाला आ ही जाता है, चाहे लोगों के माध्यम से आए या प्रकृति खुद आपकी मदद करने आ जाए। लेकिन यह कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा होता है क्योंकि इस कंडीशन में जब भी हम अच्छा सोचें, दूर का सोचें, बड़ा सोचें, वो निश्चित रूप से हो जाता है जीवन में, क्योंकि गुरु की कृपा इस कंडीशन में बहुत अच्छी देखने को मिलती है। इसके बाद में यहाँ पर हम देखें तो आपको आपके जीवन में कम से कम 26 की उम्र तक कोई सहयोग कहीं से नहीं मिला। 26 के बाद से सहयोगी रेखा आना शुरू हुई, लेकिन ये थोड़ी-थोड़ी जीवन रेखा से दूरी बना रही है, जिसके कारण लोग पहले बहुत अटैच होते हैं, बहुत अच्छा सब कुछ चलता है, बिना किसी कारण या अकारण ही ऑटोमेटिकली थोड़ा डिस्टेंस होता जाता है। लेकिन इन सारी चीज़ों से ज़्यादा आपको परवाह होनी नहीं चाहिए, फ़र्क पड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि जब सेल्फ मेड लक लाइन है तो आप जैसे जातकों को, को किसी की भी ज़रूरत नहीं है अपना भाग्य बनाने में, आपको सिर्फ खुद के कर्म, खुद के मेहनत की ज़रूरत है अपना भाग्य बनाने में। हाँ, ये ज़रूर है कि फैमिलियर एनवायरनमेंट आपको चाहिए रहेगा, तो वो चीज़ भी आपको कुछ समय में मिल जाएगा, लेकिन उसके पहले जो अकेलापन है वो सिर्फ आपके जीवन में उन्नति के लिए है, संघर्ष कर आगे बढ़ने के लिए है, तो इसको पॉजिटिवली आपको लेना है। life line के ऊपर में एक ट्रायंगल का साइन इन फ्यूचर बन सकता है, ये तकरीबन 34 के एज में बन सकता है। तो 34 एंड 5 में अगर ये साइन बन गया ट्रायंगल का प्रोमिनेंट इस तरीके से, तो फिर समझ जाइएगा कि आपका प्रॉपर्टी का सपना दो साल के अतिरिक्त पूरा हो जाएगा खुद की। और life line का flow middle of the palm आया है, हल्के फुल्के ब्रांचेस अंदर भी हैं जो कि ट्रैवलिंग्स को ज़्यादा दर्शाते हैं, तो आपकी यात्राएं जीवन में ज़्यादा रहेगी। और स्क्वायर जैसे साइन से लेकर के ट्रायंगल जैसे साइन भी अवेलेबल हैं। तो लाइफ में सडन गेन, सडन प्रोग्रेस और सडन वेल्थ जनरेट होने की कैपेसिटी बहुत अच्छी है, इंडिकेट कर रहा है। मून लक लाइन जब एक से अधिक होती है तो एक से ज़्यादा इच्छा लेकर के जीवन में आगे बढ़ते हैं, एक से ज़्यादा चीज़ों के प्रति इंटरेस्ट होता है या मन को यह हमेशा विचलित रखता है, मल्टीपल वर्किंग कैपेबिलिटीज़ को भी डेवलप करता है। इन सब में से सिर्फ एक रेखा जीवन रेखा से जुड़ के आगे बढ़ी है और ये आगे बढ़ के गुरु की तरफ ही झुक रही है, और गुरु देते हैं power, position and authority and officer rank या टॉप लेवल मैनेजमेंट। तो ये सब कुछ आपके जीवन में आगे चल के होगा, इसीलिए आपका जॉब लगना या जॉब में सफल होना निश्चित रूप से तय है। बस आपको आपके इमोशंस को और सैटर्न की स्थिति को बहुत ज़्यादा बैलेंस करने की ज़रूरत है।
mind line की स्थिति में हम देखेंगे तो इतना कोई डिस्टर्बेंस अब नहीं है। mind line से अब तो ब्रांचेस निकलने शुरू हो रहे हैं, अनदर mind line ला करके ऐड भी हो रही है। तो जब इस तरीके के ब्रांचेस अपर पोजीशंस में निकलते हैं तो बिजनेस सेंस, बिजनेस लक, नई क्रिएटिविटी, नया आर्ट, नया लर्निंग, हमेशा कुछ ना कुछ नया सीखने जैसी आदत चाहत यह देता है। तो आपका mind line बहुत अच्छा है और mind line के एंड में बायफोर का साइन मल्टीपल थिंकिंग देता है, मल्टीपल इंटरेस्ट देता है, मल्टीपल वर्किंग कैपेबिलिटी देता है, एक ही बात को अलग अलग तरीके से सोच पाने की क्षमता और at the end creative mindset definitely यह देता है। मंगल की स्ट्रेंथ ओवरऑल अच्छी है तो इस कारण से मेंटल स्ट्रेंथ अच्छा रहेगा। इंटरनल मार्स भी डेवलप ठीक जा रहा है तो फिजिकल फिट भी रहेंगे। शुक्र डेवलप अच्छा है तो सारे प्लेजर की फुलफिलमेंट रहेगी। आलिशान घर का सुख और अच्छा रहन सहन, खान पान, ऐशो भरी ज़िंदगी के साथ मैट्रिमोनियल लाइफ बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रहने वाली है, क्योंकि आड़ी रेखा यहाँ पर बहुत कम है। तो आड़ी रेखा जब कम होती है या जीवन रेखा से दूर होती है तो स्ट्रेस वरीज जो भी कुछ होता है वो इतना हावी फिर लाइफ में हो नहीं पाता है। इसके बाद में जो चंद्र की स्थिति है वो भी कुल मिलाकर के डेवलप ठीक है, बस डिज़ायर्स बहुत सारे रहेंगे, बहुत सारे डिज़ायर बीच बीच में छूटेंगे, इसलिए आपको किसी को देख करके नकल करने की या किसी को देख करके चलने की ज़रूरत नहीं है। खुद की जो मंशा है, खुद की जो इच्छा है उसके ऊपर ही चलिए। आपका भाग्य आप ही के कर्म से निर्मित हो रहा है, इसलिए आपको यह निर्णय लेना बहुत ज़रूरी है कि मुझे ध्यान कहाँ देना, कर्म कहाँ करना है। जहाँ कर्म करेंगे, जहाँ ध्यान देंगे, वो लगातार कार्य कार्य करेंगे, आपका वहाँ पे भाग्य नहीं भी होते हुए भाग्य वहाँ बन जाएगा, निर्मित हो जाएगा, आपका काम हो जाएगा अंततः। और जो शनि का उपाय है वो आपको व्हाट्सएप पर भेजा जाएगा। अब वही चीज़ हम अगर आपके राइट हैंड में देखें तो यहाँ देख सकते हैं कि mind line प्योरली इंडिपेंडेंट है life line से, जो बचपन से इंडिपेंडेंट या ज़िद्दी बनाता है और अपने ज़िद को निश्चित रूप से पूरा करके दिखाता है, तो आप निश्चिंत रहिए, आपका ज़िद जो यूपीएससी का है वो होना ज़रूरी है, वो पूरा हो जाएगा। भाग्य रेखा एक बार मस्तिष्क रेखा पे अटकी, फिर हृदय रेखा पे अटकी, फिर आगे बढ़ी, जो इस बात का प्रमाण है कि कभी भी एक बार में काम इसलिए नहीं हो पाता है क्योंकि सोचते कुछ और हैं, जब करने जाते हैं तो भावनाएं कुछ और जागृत हो जाती है, और जब भावनाएं कुछ और जागृत हो जाती है तो एकदम से कर्म से मन हट जाता है। तो ओवरऑल ये इस बात को दर्शा रहा है कि कंसिस्टेंसी नहीं है, फ्लक्चुएशंस बहुत ज़्यादा है, बिलीव की कमी हो जाती है, कहीं पे ट्रस्ट की कमी हो जाती है, कहीं पे मूड स्विंग्स हो जाते हैं। तो इन सारी चीज़ों से परे हट, जो ठान लिया है, जो सोच लिया वो करना ही है, इस पे ज़्यादा ध्यान देंगे तो सफलता खुद चल के आएगी। बाहरी मंगल से जब रेखा इस तरह की आती है तो पूर्व पुण्य रेखा कहते हैं। इस कंडीशन में मेहनत व कर्म बेकार नहीं जाता। पार्टनर पास्ट लाइफ से आते हैं और यहाँ पर एक काइट का सिंबल बनता आपको देखने को मिलेगा, जो overall name, fame, respect and सरकारी नौकरी और उच्च पद प्राप्ति के योग सारे निर्मित करके देता है।
शनि के ऊपर भी त्रिशूल का चिन्ह मल्टीपल सोर्स ऑफ अर्निंग का कॉम्बिनेशन है। केतु के ऊपर भी फिश सिंबल का साइन लाइफ में मोक्ष, मुक्ति और बहुत अच्छे जीवन शैली को निर्मित कर रहा है। बस यहाँ पर ये प्रॉब्लम है कि life line से लगातार नीचे रेखा आ रही है, जो नेगेटिव थिंकिंग, नेगेटिविटीज़ या फिर सडन लॉसेस को रिप्रेजेंट करती है। तो आपका सारा कंसंट्रेशन आपके ग्रोथ पे, एजुकेशन पे, लर्निंग्स पे और अपने डिज़ायर एम पे होना चाहिए। तो ये जो रेखाओं का नेगेटिव इम्पैक्ट है ये नहीं आएगा। और लाइफ एनर्जी को बैलेंस करने के लिए योगा, प्राणायाम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अपने हाथ से डोनेशन करना, प्लांटिंग करना भी ज़रूरी है, तब जाके ऐसी एक्सटर्नल डिस्टर्बेंस आपको फेस नहीं करनी पड़ेगी। आप सुनेंगे सबकी, करेंगे अपने मन की, ये आपका लिटिल फिंगर इंडिकेट कर रहा है। तो इसीलिए आपको खुद अपने अंदर काम करने की ज़रूरत है और पॉजिटिव और डेडिकेटेड और एम्बिशियस होने की ज़रूरत है। आपको सब कुछ मिलेगा दो साल के अतिरिक्त। तो आशा करता हूँ आपके सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।